Class third, welcome back again online class of Hindi first. प्यारे बच्चों, पिछली वीडियो में मैंने आपको चैप्टर 14 विलोम शब्द पूरा एक्सप्लेन कर दिया था। इस वीडियो में देखेंगे हम क्वेश्चन आंसर अभ्यास। पहले मौखिक अभिव्यक्ति का देखेंगे। विलोम शब्द किसे कहते हैं? किसी शब्द का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्द को। बड़ा तथा मोटा शब्दों के विलोम शब्द आपको पता चले गए होंगे चैप्टर जब आपने रिवाइज किया होगा। बड़ा का होता है विलोम छोटा और मोटा का होता है विलोम पतला। अंडरस्टूड। क्वेश्चन टू, रेखा खींचकर <clears throat> विलोम शब्दों को सही जोड़े बनाइए। यहाँ पे जैसे पूर्ण का अपूर्ण एक एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है, वैसे ही आप करेंगे। उग्र का हो जाएगा आपका शांत, अस्त का उदय, आदान का प्रदान। क्वेश्चन थ्री, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। चर का अचर, उत्थान पतन, वरदान अभिशाप, अमृत विष, स्वर्ग नरक, आदि और अंत। ओके, नाउ क्वेश्चन फोर, रंगीन शब्दों के विलोम शब्द लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। हमें बड़ों का मान करना चाहिए, तो इसमें क्या होगा? मान करना चाहिए, ना कि अपमान। ठीक है। क्वेश्चन टू, व्यापार में कभी लाभ होता है तो कभी हानि। सूरज निकलते ही अंधेरा दूर हो गया और चारों ओर उजाला फैल फैल गया। शांत स्वभाव सबको अच्छा लगता है, वो यहाँ पे आ जाएगा इसका शांत का उग्र किसी को नहीं। धरती को माँ कहते हैं, तो धरती का उल्टा हो जाएगा यहाँ आकाश को पिता। नाउ बहुविकल्पीय प्रश्न एमसीक्यूज, दिए गए शब्दों के सही विलोम शब्द पर टिक लगाइए। अंधेरा का हो जाएगा इसमें छाटी सही उत्तर हो जाएगा उजाला, उस पर टिक लगाएंगे। दूसरा है धर्म, धर्म का सही हो जाएगा विलोम इसमें अधर्म। थर्ड है जीवन का हो जाएगा मरण, और फोर्थ आशा का निराशा। रचनात्मक गतिविधियां, पेड़ पर लिखे मिले जुले शब्दों को पढ़िए और उन शब्दों से विलोम शब्दों को जोड़े बनाकर लिखिए। बच्चों इस ट्रे में है तो यहाँ पे देखिए लिखे हैं मैंने लाभ का हानि, पूर्ण अपूर्ण, आशा निराशा, अर्थ अनर्थ, पक्ष विपक्ष, गुरु शिष्य। ठीक है स्टूडेंट्स, ये आपका चैप्टर 14 की एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गए हैं। अब देखेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर 15 ओपन कर लीजिए। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। देखो बच्चों यहाँ लिखा है येलो कलर में डेफिनेशन है, जो शब्द किसी वाक्यांश अथवा अनेक शब्दों को अकेले ही व्यक्त करते हैं, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहलाते हैं, है ना। यानी मीन्स हम शॉर्टली अपनी बात कहते हैं, बड़ी बात ना, बड़ा सेंटेंस में ना कहकर अपनी बात छोटी सी उसमें अपना पूरा कर लेते हैं, तो वहाँ पे हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द यूज़ करते हैं। जैसे जो कभी ना मरे हम कहते हैं ना, ऐसे तो नहीं बोलेंगे जो कभी नहीं मरा, ऐसे बोलते हैं वो तो अमर था, है ना। भगवान तो जो ईश्वर होते हैं वो अमर होते हैं ना, है ना। भगवान राम भी अमर थे, भगवान शिव भी अमर हैं, है ना। जो शिकार करता है उसे कहते हैं शिकारी। तो हम ये नहीं कहेंगे वो आदमी वो जो शिकार करता है उसका नाम राम है, उसका नाम जो है आपका कुछ और है कह सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर सिंपल कहेंगे वह शिकारी है।
ठीक है? तो ऐसे शब्दों के प्रयोग से भाषा सुंदर, संक्षिप्त एवं स्पष्ट हो जाती है बच्चों। तो यहाँ पर उदाहरण लिखे दिए गए हैं और इनके प्रयोग में लाएँगे हम लोग, ध्यान से देखेंगे। देखो, पहला वाक्यांश है, देखने वाला दर्शक होता है, सुनने वाला श्रोता, लिखने वाला लेखक होता है, पढ़ने वाला पाठक, जो ईश्वर पर विश्वास करता हो आस्तिक, और जो ईश्वर पर विश्वास नहीं करता है उसे नास्तिक। जो परीक्षा में सफल हो उत्तीर्ण, और जो परीक्षा में सफल ना हो अनुत्तीर्ण यानी फेल हो जाना। जो कभी न मरे अमर, जिसका कोई अंत न हो अनंत, जहाँ प्रजा का शासन हो प्रजातंत्र यानी डेमोक्रेसी, और हम प्रजातंत्र में ही तो रह रहे हैं। जहाँ राजा का शासन हो राजतंत्र, कम बोलने वाला मितभाषी और अधिक बोलने वाला बाचाल, जो बोल न सके मूक, बुरे आचरण वाला दुराचारी, अच्छे आचरण वाला सदाचारी, जो मांस खाता है मांसाहारी, जो शाक सब्जी खाता है शाकाहारी, इसका भाग्य अच्छा हो भाग्यशाली, जो वर्ष में एक बार हो वार्षिक, जैसे आपके वार्षिक अब एग्जाम होंगे, जो महीने में एक बार होता है मासिक, जो प्रतिदिन होता है दैनिक यानी डेली, जो साथ में पढ़ने वाला है सहपाठी, जिसका कोई दोष ना हो निर्दोष, जो काम से जी चुराता है कामचोर, जिसके लिए वेतन नहीं मिलता सैलरी ना मिले अवैतनिक, जो लोगों में प्रिय हो प्यारा हो लोकप्रिय, जो भाग्य भरोसे रहता है भाग्यवादी, जो हमेशा सच बोलता है सत्यवादी, जिसके नीचे रेखा खींची हो रेखांकित है ना, हम कहते हैं रेखांकित है ना, अंडरलाइन जिसको बोलते हैं। तो बच्चों यहाँ स्मरण रखें योग्य बिंदु यही है बातें कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कई शब्दों अथवा वाक्यांशों का अकेले ही अर्थ स्पष्ट कर देते हैं। इनके प्रयोग से समय की बचत होती है और भाषा सुंदर एवं संक्षिप्त हो जाती है। समझ गए बच्चों? अब चलिए क्वेश्चन आंसर देख लीजिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर। मौखिक अभिव्यक्ति में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द प्रयोग करने से क्या लाभ होता है? समय की बचत। आस्तिक और नास्तिक में क्या अंतर है? आस्तिक बच्चों वही होता है जो ईश्वर पर विश्वास करता है और नास्तिक जो ईश्वर पर विश्वास नहीं करता है। निम्नलिखित शब्दों को उनसे संबंधित वाक्यांश से मिलाएँगे। पाठक का जैसे एग्जाम्पल है पढ़ने वाला, दर्शक का हो जाएगा देखने वाला, निर्दोष का हो जाएगा जिसका दोष ना हो, मासिक का हो जाएगा महीने में एक बार होने वाला, मूक जो बोल ना सके। समझ गए बच्चों? अभी मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था। थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए जहाँ राजा का शासन हो राजतंत्र, साथ में पढ़ने वाला सहपाठी, जिसके नीचे रेखा खींची हो रेखांकित, जो कभी न मरे अमर। समझ गए? बहुविकल्पीय प्रश्न, सही उत्तर वाले विकल्प पर टिक लगाना है बच्चों। लेखक होता है लिखने वाला, जिसका कोई अंत ना हो उसे कहते हैं अनंत। ठीक है। अच्छे आचरण वाला क्या होता है? सदाचारी। ठीक है।
रचनात्मक गतिविधियाँ देखो, निम्नलिखित चित्रों को ध्यानपूर्वक देखिए और बताइए कि वे कौन है। यहाँ पे ये क्या कर रहा है, पेंटिंग बना रहा है, यानी चित्र बना रहा है, तो ये बनेगा हमारा यहाँ चित्रकार। और यहाँ पे टीचर पढ़ा रहा है अध्यापक, तो ये हो जाएगा हमारा शिक्षक। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, दिए गए उदाहरण को समझकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जैसे उदाहरण, सीता पढ़ाती है, वह शिक्षिका है, है ना। तो ऐसी आप लोग ये अपने होमवर्क में करेंगे कि आपके पिताजी क्या करते हैं, वो आगे लिख देंगे कि वो जो है डॉक्टर हैं, शिक्षक हैं, काम करते हैं खेत में, मजदूर हैं, है ना, या फिर आप वर्कर हैं, जो भी हैं, दुकानदार हैं, शॉपकीपर। आप आपकी माता जो करती हैं, हाउसवाइफ हैं, वर्किंग वुमेन हैं, है ना, तो आप वो लिखेंगे। भाई क्या करता है, स्टडी, है ना, पढ़ाई करते हैं या जॉब करते हैं, वो सब आप खुद लिखेंगे। और आपकी बहन क्या करती है, स्टडी करती है या हेल्प करती है घर में, जो भी करती है, आप सब इस होमवर्क को घर पर अपने आप करेंगे। ठीक है बच्चों, ये आपका मैंने चैप्टर 15 कंप्लीट करा दिया है। आप लोग अपना सारा वर्क बुक में जैसे मैंने आपको आंसर दिए एज इट इज़ कंप्लीट करेंगे। ओके, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, have a nice day.